Wcc3 fans, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो all star team है इसको आप किस तरह बिल्ड कर सकते हैं। आज की वीडियो में आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। तो यहाँ पर नंबर वन पर आप देख सकते हैं आपको इसके ऊपर तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले कलेक्टिबल प्लेयर कार्ड्स, उसके बाद all star team subscription और उसके बाद परचेज। तो ये तीन ऑप्शन हमें देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कलेक्टिबल प्लेयर कार्ड। इसके अंदर हमें यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, इंडिया, नेम, ये पता नहीं क्या लिखा हुआ है, एन ए एम, पता नहीं किस टीम का नाम है, और उसके बाद New Zealand, South Africa, West Indies, ये कुछ टीमें हमें देखने को मिल रही हैं और इनके हमें गोल्ड और सिल्वर प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं। सिल्वर प्लेयर्स की जो कीमत है वो कम है और जो गोल्ड प्लेयर्स की जो कीमत है वो ज़्यादा है। तो यहाँ पर आपने जिस टीम का प्लेयर को परचेज़ करना है आपने उस टीम के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। अगर आपने सिल्वर में परचेज़ करना है तो सिल्वर में जाएं, अगर आपने गोल्ड में परचेज़ करना है तो गोल्ड में जाएं। तो यहाँ पर सिंपली आप परचेज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर कलेक्टिबल प्लेयर कार्ड जो हमने हासिल करने हैं उसके लिए हमें सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी हर प्लेयर की अलग से। और उसके बाद नंबर और जो ये कलेक्टिबल प्लेयर कार्ड है, इस ऑप्शन का मतलब यह है कि अगर आप अपनी अलग से टीम बनाना चाहते हैं, आपने कौन कौन से प्लेयर, यानी कि ये जो प्लेयर्स आपको दिए गए ना, ऑस्ट्रेलिया में से आप किसी एक को सेलेक्ट कर सकते हैं, उसके बाद इंग्लैंड का जो प्लेयर है उसमें से आप किसी एक या दो को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह आपने हर टीम से आप अपनी मर्ज़ी का प्लेयर चूज़ कर सकते हैं, इसलिए ये ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। जो आगे ऑप्शन दिया गया है all star team, इसके अंदर हमें डिफरेंट टीम्स दी गई हैं अलग अलग नाम से, वो भी आपके साथ आगे मैं शेयर करता हूँ। लेकिन ये जो कलेक्टिबल प्लेयर्स कार्ड हैं ये इसलिए यहाँ पर दिया गया है कि यहाँ से आप अपनी टीम खुद से बना सकते हैं, खुद से बिल्ड कर सकते हैं, हर प्लेयर को अलग से परचेज कर करके ही। तो ये बहुत ही हमारे पास एक्सपेंसिव होगी, मैं ये आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। और उसके बाद नंबर टू पर जो ऑप्शन आता है all star team subscription, इसके अंदर हमें जो है कुछ अलग अलग टीमें देखने को मिल रही हैं। नंबर वन पर आप देख सकते हैं हॉट स्टार पैक, इसके अंदर ये प्लेयर्स हमें देखने को मिलेंगे। वीकली हमारे पास जो है तीन सौ चौबीस का होगा, ये पाकिस्तानी रुपीज़ के अंदर मैं बात कर रहा हूँ, मंथली नौ सौ अठहत्तर का। और इसी तरह ही हमें ये गोल्ड के अंदर अलग से अलग टीम मिल रही है और सिल्वर के अंदर हमें अलग टीम मिल रही है। तो यहाँ पर नीचे इनका नाम भी हमें शो हो रहे हैं कि कौन कौन से प्लेयर हमें देखने को मिल रहे हैं। इसी तरह उसके बाद जो दूसरी टीम आती है वो विंटर पैक आपको देखने को मिल रहा है। उसके बाद बिग हीटर पैक आपको देखने को मिल रहा है। ये ये प्लेयर आपको मिलेंगे इस यानी कि बिग हीटर पैक के अंदर, और ये जो नाम है इनके नीचे लिखे हुए हैं। क्लासिक पैक भी आपको देखने को मिल रहा है, वर्ल्ड सेलेक्ट पैक भी आपको देखने को मिल रहा है, ऑल स्टार पैक भी आपको देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको गोल्ड और सिल्वर दो तरह के प्लेयर्स आपको देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पर आप ये भी चीज़ देख रहे हैं, वीकली आपको छः सौ इकसठ इक्यावन रुपये में मिलेगी। मंथली के रेट लिखे हुए हैं और ईयरली के रेट लिखे हुए हैं। ये दो चीज़ें आपको पता लग गई और उसके बाद परचेज़ का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपने जिस जिस टीम को या प्लेयर्स को परचेज़ किया होगा वो आपको यहाँ पर शो होंगे। तो अभी फ़िलहाल मैंने कोई भी प्लेयर्स को या टीम को परचेज़ नहीं किया, तो अब हम परचेज़ कर लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं ऑल स्टार पैक जो है वो मैं परचेज़ करूँगा और मैं सिल्वर के अंदर परचेज़ करूँगा और वीकली के लिए प्ले कर यानी कि परचेज़ करूँगा। लेकिन यहाँ पर आपको मैं एक और चीज़ बता दूँ, वर्ल्ड सेलेक्ट पैक, और यहाँ पर आप देख सकते हैं world select pack squad of 11, यानी कि यहाँ पर आपको 11 प्लेयर्स देखने को मिलेंगे हर एक के अंदर। यहाँ पर आपको 11 प्लेयर्स देखने को मिलेंगे, हर एक के अंदर 11 11 प्लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर ऑल स्टार पैक के अंदर आपको जो है 36 प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये थोड़ा सा डिफरेंस था जो मैंने पहले नहीं बताया। तो यहाँ पर हम परचेज़ करते हैं वीकली के लिए, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे सिंपली, तो इस तरह का आपके पास इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका कार्ड लगा होगा, अगर आपने इसी कार्ड के ऊपर क्लिक करना है तो इसी कार्ड के थ्रू परचेज़ करना जो आपका यहाँ पर लगा होगा, तो आपने सब्सक्राइब कर देना है। अगर इसको चेंज करना है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपने ऐड क्रेडिट और डेबिट कार्ड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको कार्ड नंबर पूछेगा और उसके बाद आपको जो है सी वी सी एक नंबर होता है वो पूछेगा और उसके बाद आपको एक्सपायरी डेट, ये तीन चीज़ें आपको पूछेगा और आपका कार्ड यहाँ लग जाएगा अगर आपने पहले कभी नहीं यूज़ किया। नंबर वन पर कार्ड नंबर। तो यहाँ पर जो है स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं हो रहा, तो सिंपली मैंने आपको बता देता हूँ, आपने अपने कार्ड की तीन चीज़ें लगानी है। नंबर वन पर कार्ड नंबर आपसे मांगेंगे, उसके बाद आपके आपके कार्ड की एक्सपायरी डेट मांगेगा, वो आपने देनी है, और उसके बाद सी वी सी नंबर होता है जो कार्ड की बैक साइड के ऊपर लिखा होता है तीन हिंसे का, वो आपने देना है। वो देने के बाद आपने सब्सक्राइब के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे आप सब्सक्राइब के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके आपके जीमेल का पासवर्ड मांगा जाएगा। उसके बाद तो आपने जीमेल का पासवर्ड लगाना है। जीमेल का पासवर्ड का लगाने के बाद आपकी जो है सक्सेसफुली जो है परचेजिंग हो जाएगी। तो यहाँ पर आपने इस तरह परचेजिंग करनी है जो कि मैंने आपको बता दिया है। और उसके बाद नंबर टू पर आप सामने देख सकते हैं मुझे जो ऑल स्टार पैक है स्क्वाड ऑफ 36 वो तो उसके तो यहाँ पर हमने जो है ऑल स्टार पैक जो टीम है वो परचेज़ कर ली है। अब आपको मैं एक और चीज़ समझा दूँ, यहाँ पर आपने इसके ऊपर क्लिक करना है तो यहाँ पर आप अपनी टीम को एडिट नहीं कर सकते, आप अपनी टीम को, आप अपने स्क्वाड को एडिट नहीं कर सकते। स्क्वाड को किस तरह एडिट करना है, यहाँ पर आप परचेज़ के ऊपर जाएंगे तो एक मिनट, यहाँ पर आपको दोबारा मैं बता दूँ, यहाँ पर आप ऑल स्टार के ऊपर जाएंगे, यहाँ पर जो आपने सब्सक्रिप्शन ली होगी उसके ऊपर लिखा होगा कि ये वाली आपने सब्सक्रिप्शन ली है। और इसको आपने आप स्क्वाड को किस तरह एडिट करना है, आपने पीछे जाना है और यहाँ पर आपको मैनेज स्क्वाड का ऑप्शन देखने को मिल रहा है ये वाला, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रियल फेसेस हमें यहाँ पर जो देखने को मिल रहे हैं। नंबर वन पर डेविड मलान, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल जो है रियल फेसेस देखने को मिल रहे हैं। डेविन कॉनवे यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल रियल फेसेस देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर संजू सैमसन का फेसेस आप देख रहे हैं और उसके बाद अभिषेक का आप देख सकते हैं यहाँ पर, यानी कि जितने भी जो फेसेस हैं स्टार पैक है वो यहाँ पर हमें रियल देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर दूसरी बात, मैंने all star team को सिलेक्ट किया है तो हमें यहाँ पर तीन ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं, rest of squad, change of squad. इनका आपको पता है कि इनका क्या क्या, इसका यानी कि क्या मतलब है, ये ऑप्शंस यहाँ पर क्यों है। रेस्ट ऑफ स्क्वाड का आपको पता है कि रेस्ट ऑफ स्क्वाड में वो होते हैं जो प्लेइंग 11 में नहीं होते, जो रेस्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप अपनी स्क्वाड को चेंज कर सकते हैं रेस्ट स्क्वाड को जो प्लेइंग 11 के साथ। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ बताने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर कस्टमाइज़ के ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करें, अगर मैं इसे परचेज़ करूँगा तो हमारे पास यहाँ बहुत सी चीज़ें आ जाएंगी, लेकिन अगर हम परचेज़ नहीं करते तो हमारे पास रियल फेसेस हैं और उसके अंदर हमें दो चीज़ें देखने को मिल रही हैं, एक तो कैप और दूसरा जो है सन ग्लासेस देखने को मिल रहे हैं। यहाँ से आप इनको चेंजेस कर सकते हैं, इन दो चीज़ों को, ग्लासेस लगा सकते हैं और कैप लगा सकते हैं। ये कुछ इस तरह के आपको यानी कि ग्लासेस और कैप्स देखने को मिल रही है। ये दो चीज़ें थी। अब हमने इसको किस तरह गेम प्ले करना है ये भी अब एक ऑप्शन हमें देखने को मिलता है। अगर आप न्यू हैं तो थोड़ा सा आपको डिफ़िकल्टी होगी। आपने जाना है क्विक प्ले के अंदर, तो यहाँ पर आपको टीम्स के अंदर all star teams देखने को मिल रही होगी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आपने क्लिक करना है, जैसे हम क्विक मैच को प्ले करते हैं वैसे आपने करना है। सिंपली आपने जो है यहाँ पर आप देखें हमें तीन ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं किट के अंदर। जी हाँ दोस्तों, किट के अंदर रेगुलर, प्रीमियम, प्रीमियम। अगर आप इन किट को परचेज़ करना चाहते हैं प्रीमियम को, ये भी आप परचेज़ कर सकते हैं छः सौ बीस रुपये के अंदर। तो यहाँ पर मैं इनको परचेज़ नहीं करने वाला। ओके के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेडियम्स, यहाँ से आपने स्टेडियम को सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपने पिच कंडीशन को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपने मैच कंडीशन को सिलेक्ट करना है और ओके के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। और उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन आता है यहाँ पर हमने जो है कमेंट्री को सिलेक्ट कर लेना है। जी हाँ दोस्तों, कमेंट्री को सिलेक्ट करना है और ओके के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं all star team और west indies team आपको देखने को मिल रही है। यहाँ पर आप प्लेयर स्टेट्स भी देख सकते हैं और किसी भी प्लेयर को सिलेक्ट करना और यहाँ पर उसका प्लेयर स्टेट्स भी देख सकते हैं। और उसके बाद आपने ओके के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करना है और यहाँ पर जो गेम प्ले है बिल्कुल वैसे ही है, कोई भी चेंजेस नहीं आया, कोई भी हिडन फीचर हमें देखने को अभी तक नहीं मिल मिल रहा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं जो फेसेस हैं वो बिल्कुल रियल देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैप्टन का जो फेसेस हैं वो बिल्कुल रियल देखने को मिल रहे हैं। बाकी बाकी अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली जो भी न्यू वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।